मूव मीडिया देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ अभिजीत। इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है, खबर बिहार से है। बताया जा रहा है कि बिहार के दरभंगा में लश्कर ए तैयबा ने विस्फोट की साजिश रची थी। हम आपको बता दें कि इसी साल जून महीने में दरभंगा रेलवे स्टेशन पर खड़ी दरभंगा सिकंदराबाद एक्सप्रेस ट्रेन के पार्सल बॉगी में एक धमाका हुआ था और इसको लेकर NIA की टीम छानबीन कर रही थी। और अब NIA की टीम ने चार्जशीट सौंपा है, जिसमें कि इसका जिक्र किया गया है कि इस विस्फोट की साजिश पाकिस्तान में रची गई थी और इसमें लश्कर ए तैयबा का हाथ है। साल जून में दरभंगा रेलवे स्टेशन पर खड़ी दरभंगा सिकंदराबाद एक्सप्रेस ट्रेन के पार्सल कोच में हुए ब्लास्ट की साजिश पाकिस्तान में रची गई थी। इस बात का जिक्र मामले की जांच कर रहे NIA ने अपने चार्जशीट में किया है। मामले में NIA ने गुरुवार को पटना के NIA कोर्ट में पांच आरोपितों के खिलाफ चार्जशीट दायर की है। इसमें चार आरोपित न्यायिक हिरासत के तहत बेऊर जेल में बंद हैं, जबकि पाकिस्तान में रह रहा यूपी का शामली निवासी इकबाल मोहम्मद इलियास हाफिज अभी फरार बताया जा रहा है। बताया गया है कि विदेश में रहने के कारण NIA अब तक उसे गिरफ्तार नहीं कर पाई है। इससे पहले गुरुवार को पटना के NIA कोर्ट के विशेष न्यायाधीश गुरविंदर सिंह मल्होत्रा की अदालत में चार्जशीट दायर की गई। जिन आरोपितों के खिलाफ चार्जशीट की गई है उसमें हैदराबाद निवासी सगे भाई नासिर मलिक और इमरान मलिक के अलावा यूपी के शामली निवासी कफील अहमद और हाजी सलीम भी शामिल हैं। सभी पांचों अभियुक्त यूपी के शामली के मूल निवासी हैं। NIA ने आरोप पत्र में लिखा है कि अनुसंधान में पाया गया है कि सभी अभियुक्तों का आपस में संबंध था और सभी लश्कर ए तैयबा के सक्रिय सदस्य हैं और संगठन के निर्देश पर पार्सल ब्लास्ट को अंजाम दिया गया। बता दें कि दरभंगा रेलवे स्टेशन पर 17 जून को पार्सल bomb blast हुआ था। हालांकि विस्फोट में कोई घायल नहीं हुआ था। पार्सल में विस्फोट लिक्विड रूप में था, जिसे बोतल में भरा गया था। बोतल को कपड़ों से लपेटा गया था और कपड़ों की खेप के रूप में इसे बुक किया गया था। घटना की सूचना मिलने पर समस्तीपुर से जीआरपी के डीएसपी नवीन कुमार सहित पूरी टीम मौके पर पहुंची थी। छानबीन के दौरान कपड़ों के बीच रखी गई 50 एमएल की शीशे की बोतल मिली थी, उसमें ही विस्फोटक सामग्री रखी गई थी। पुलिस ने जांच के बाद इस बात का खुलासा किया था कि विस्फोट रखे कपड़े को सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन पर बुक किया गया था। हुए विस्फोटों के तार हैदराबाद से जुड़े पाए गए। इसे मोहम्मद सुफियान के नाम पर बुक किया गया था।
जांच की कड़ी में तेलंगाना व bihar police और NIA ने संयुक्त कार्रवाई करते हुए दो सगे भाइयों नसीर और इमरान मलिक को गिरफ्तार किया था। इस मामले में सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन पर लगे सीसीटीवी फुटेज से अहम सुराग भी मिले थे। दरभंगा विस्फोट मामले का तार अब पाकिस्तान से जुड़ गया है और पाकिस्तान का सक्रिय आतंकी संगठन लश्कर तैयबा का इसमें हाथ बताया जा रहा है। देखना होगा कि कब NIA की टीम हाफिज इस अब देखना होगा कि कब NIA की टीम हाफिज इलियास को गिरफ्तार करती है, जो कि इस वक्त पाकिस्तान में छुपा बैठा है। देश दुनिया की तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए आप बने रहे मूव मीडिया के साथ। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हमारे फेसबुक पेज को लाइक कर दें ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.